साल का सबसे हाइप्ड क्लैश अगर मैं बोलूँ कौन सा है तो आई थिंक हर एक को पता होगा कि सलार वर्सेस डंकी सबसे ज़्यादा एंटीसिपेटेड और सबसे ज़्यादा हाइप्ड क्लैश रहा है 2023 का। शाहरुख खान वर्सेस प्रभास, प्रशांत नील वर्सेस राजू कुमार हिरानी या फिर Dunki versus Salaar is one of the most anticipated and hyped clash of 2023। But क्यों था ऐसा? क्योंकि दो, दो बहुत बड़े स्टार्स, दो बहुत बड़े डायरेक्टर एक साथ अपनी मूवी लेके आ रहे थे और ऐसा बड़े लंबे टाइम से नहीं हुआ था। सब कोशिशें कर रहे थे कि कोई मूवी आगे हो जाए, बट कोई भी टस से मस नहीं हुआ और दोनों ने मूवीज़ एक साथ रिलीज़ करी। एक साथ रिलीज़ होने के बाद भी दोनों की टीम, दोनों प्रोडक्शन टीम ने एडी चोटी का जोर लगा दिया कि एक दूसरे को सरपास कर सके, फिर चाहे वो कॉरपोरेट बुकिंग हो या फिर स्क्रीन शेयरिंग हो जो नॉर्थ में आ, सलार को नहीं मिली या साउथ में डंकी को इतना प्यार नहीं मिला। मतलब every tactic in the book was used to surpass the other movie. But क्या रिजल्ट निकल के आया इस क्लैश का? कौन सी मूवी हिट हुई, कौन सी मूवी फ्लॉप हुई, दोनों हिट हुई, दोनों फ्लॉप हुई, इसका जवाब मैं नहीं, आप लोग देना कमेंट के अंदर। आज मैं बात करूंगा सिर्फ और सिर्फ डंकी के बारे में। कुछ फैक्ट्स, कुछ फिगर्स, कुछ रिसर्च मैं करके लाया हूँ थोड़ी सी डंकी के ऊपर। इसके बाद आप बताना कि आपके अकॉर्डिंग क्या डंकी एक हिट है या एक फ्लॉप है। तो सबसे पहले बात करते हैं राजू कुमार हिरानी की। राजू कुमार हिरानी ने अभी तक पांच फिल्में डायरेक्ट की है डंकी को छोड़ के, जिसमें आती है मुन्ना भाई, लगे रहो मुन्ना भाई, पीके, थ्री इडियट्स और संजू। क्या कमाई की थी इन पांच की पांच मूवीज़ ने? कमाई की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आजकल जो सक्सेस का नापदंड है, जो हिट का नापदंड है, वो कमाई के ऊपर ही रह गया है। तो पहले हम इनकी कमाई की बात करते हैं और हम सबको पता है कि ये मूवीज़ हिट थी या फ्लॉप थी। आ, सबसे पहले अगर मैं बात करूं, मुन्ना भाई एमबीबीएस 2023 में रिलीज़ हुई, इस मूवी ने कमाए थे 56 करोड़। ये मैं gross world wide approximate collection की बात कर रहा हूँ। दूसरे नंबर पे आएगी लगे रहो मुन्ना भाई, जो कि 2006 में रिलीज हुई थी और इसने कमाए थे 125 करोड़। तीसरी थ्री इडियट, आई थिंक सबको पता है इसके बारे में, क्या ज़बरदस्त मूवी थी ये। इसने कमाए थे 400 करोड़ 2009 के अंदर। बात आती है पीके 2017 में रिलीज हुई, इस मूवी ने कमाए थे 770 करोड़। इसमें आती है संजू जो 2018 में रिलीज हुई थी, जिसने लगभग 586 करोड़ का बिजनेस किया था। और इस सब के लास्ट में आती है डंकी जो अब तक 400 करोड़ की कमाई की है। तो पहले तो आप इन सबको कंपैरिजन कर लो। मुन्ना भाई आइकॉनिक मूवी, लगे रहो मुन्ना भाई another iconic movie, Sanju iconic movie, PK iconic movie, Three Idiots one of the greatest movies of all time this Indian cinema has seen क्या डंकी इस लिस्ट में फिट होती है आपके अकॉर्डिंग? पहला मेरा सवाल आपसे ये है, is Dunki as iconic as these five movies? मैं इसमें कुछ कमेंट नहीं करूंगा, I just want आपका ओपिनियन। आप बताओ क्या डंकी इस लिस्ट में फिट होती है? कमाई एक साइड पे रख दो, कमाई मैंने आपको बता दी, बस आप मुझे ये बताओ क्या इस लिस्ट में डंकी फिट होती है। अब इस सब के बाद मैं बात करता हूँ इस साल में रिलीज़ हुई शाहरुख खान की अदर मूवीज़ की। अगर हम कमाई की बात ही कर रहे हैं तो जवान 1146 करोड़, पठान 1005 करोड़ और फिर डंकी 400 करोड़ स्टिल अर्निंग। तो ये शाहरुख खान की दो इसी साल में रिलीज़ हुई बड़ी मूवीज़ और ये तीसरी बड़ी मूवी की अगर हम कमाई की बात करें। और शाहरुख खान के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से भी मैं I want to know क्या जवान पठान के बाद डंकी आप उस लिस्ट में ऐड करते हो या नहीं करते हो। विधु विनोद चोपड़ा और राजकुमार हिरानी की जोड़ी टूटी थी इस फिल्म में, तो पहले से एंटिसिपेट किया जा रहा था कि शायद ये मूवी उतनी आइकॉनिक नहीं होगी, बट विधु विनोद चोपड़ा ने भी एक मूवी रिलीज़ की आ, इसी के आसपास जिसका नाम था बारहवीं फेल, जिसने कमाए 66 करोड़, सिर्फ छियासठ करोड़। क्या बारहवीं फेल एक हिट है या एक फ्लॉप है? अभी रिसेंटली उसको ओटीटी पर रिलीज़ किया गया और जिस हिसाब से उस मूवी ने वॉचिंग के रिकॉर्ड तोड़े हैं ना, मतलब देख लेना आप, मेरे हिसाब से तो बारहवीं फेल एक ज़बरदस्त हिट है 66 करोड़ के बाद भी। बट क्या आप डंकी को एक उतनी आइकॉनिक, उतनी सुपर हिट मानते हो? इसी साल रिलीज़ हुई एक और मूवी केरल स्टोरी, 303 करोड़ कमाने कमाए उस मूवी ने। क्या वो मूवी हिट है या क्या वो मूवी फ्लॉप है, हम सबको पता है। बात 300 करोड़ की नहीं है, बात कमाई की नहीं है। मैंने पहले भी बोला था कमाई को एक स्टैंडर्ड ज़रूर बना दिया गया हिट फ्लॉप का, बट कमाई is not the standard for declaring a movie hit और फ्लॉप। इसका सबसे बड़ा एग्जांपल आदि पुरुष है, बहुत अच्छी खासी कमाई की थी बट कितनी बड़ी डिजास्टर है वो मूवी, हम सबको पता है। लास्ट में मैं बात करूंगा सलार की, जिसने अब तक 627 करोड़ कमाए हैं, इसी के साथ रिलीज़ हुई थी। क्या वो हिट है क्या वो फ्लॉप है, उसके ऊपर हम अगली वीडियो में बात करेंगे। अभी जितने फैक्ट्स थे मेरे पास मैंने आपको सब बता दिए हैं, चाहे वो कमाई हो, चाहे वो आइकॉनिकनेस हो, चाहे वो राजकुमार हिरानी की पुरानी मूवीज़ हो, चाहे वो शाहरुख खान की पुरानी मूवीज़ हो। आप बताओ कमेंट में क्या डंकी आपके अकॉर्डिंग एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर है या नहीं है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और इंस्टा पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो। मैं कोशिश करता हूँ हर एक मैसेज पढ़ूँ और हर एक कमेंट का रिप्लाई करूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब किए बिना मत जाना।